तो हाय यार, मैं हूं हुसैन अली खान, आप देख रहे हैं the bro poultry. आज है ये मेरे Poultry farming का जो है सैंतीसवां दिन, और सैंतीसवें दिन पे क्या किया गया है उस सब के बारे में बात करने वाला हूं यार। तो वीडियो शुरू करने से पहले वीडियो पे अपना अपना एक लाइक कर दो और वीडियो को जो है शुरू से लेकर लास्ट तक देखते रहो। जैसे कि मैं आप लोगों को बता दूं, जब पैंतीस दिन के ऊपर के बर्ड हो जाते हैं ना, तो मैनेजमेंट अगर कोई बीमारी उमारी नहीं है और सेलिंग नहीं हो रही है आपकी, तो कोई उतना मैनेज कोई मैनेजमेंट वाली कोई ऐसी बात नहीं रहती। सब उसको नॉर्मल पानी देना है, खाना देना है और कुछ रैकिंग वैकिंग जैसा भी कुछ करना नहीं रहता, तो सब कुछ नॉर्मल चलता है सारा का सारा जो है। इसके बाद जब वो पैंतीस दिन के ऊपर हो जाते हैं तो उनका सारा का सारा उनका जो खेल होता है आ, तो वो सेलिंग का होता है। तो अभी आप लोगों को बता दूं, अपने बर्ड जो मेरे बिकने वाले हैं, इनका कल फिक्स डेट है कि कल जो है मंगलवार को ये बिक जाएंगे। आज चाहे जो भी रेट आ जाए, कल तो सेवेंटी एट का रेट था, आज जो भी रेट आएगा उस रेट पे ये लोग जो है बिक जाएंगे। और आज जो है कुछ बर्ड सेल किया हूँ, अभी ये अपना चौबीस अगस्त है, ठीक है, चौबीस अगस्त है, तो एक सौ चौंसठ दशमलव छः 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 के जी बर्ड सेल किया हूँ और सेवेंटी सेवन बर्ड था, ठीक है। तो ये मेरा अमाउंट बना है तेरह हज़ार तीन सौ अस्सी रुपये का। और आज एक बर्ड की मोर्टेलिटी, कल अपना तीन सौ बाईस बर्ड बचे थे तो सतहत्तर बर्ड सेल हुए, एक बर्ड की मोर्टेलिटी हुई है और जो मरा है ना वो तेईस सौ ग्राम का है। और वो मरा किस वजह से है, क्योंकि आ, जो हम लोग लिफ्टिंग करते हैं ना उसका एक मैनेजमेंट होता है, प्रॉपर तरीके से लिफ्टिंग की जाती है। और जो बर्ड सेल किया जाता है ना उसका खुद उसका एक अलग मैनेजमेंट भी होता है। जो अगर आप बर्ड भी सेल करते हो, कटर को भी बर्ड सेल करते हो, तो उसका एक अलग अलग मैनेजमेंट होता है। बर्ड को पहले ही से निकाल के अलग जगह पे रख लिया जाता है और कटर से पूछ लिया जाता है कितना आपको चाहिए। आ, लेकिन जो हम लोगों की लिफ्टिंग हुई थी तो ऐसा कुछ था नहीं कि कोई कटर आएगा, वो तो अचानक से आ गया। तो क्या लगातार जो है पकड़ पकड़ के, मतलब अंदर तक जा जा के सब कई बार पकड़ पकड़ के लाए, उसकी वजह से बर्ड काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेस में थे। मुझे तो लगता है कि वो ओवरवेट होने की वजह से, जितना मतलब टू पॉइंट टू के जी का बॉडी वेट होना चाहिए तो उसका टू पॉइंट थ्री के जी का बॉडी वेट था, इसकी वजह से ओवरवेट होने की वजह से वो थोड़ा सा मर गया। आ, तो खैर खैर फिर भी ज़्यादा बड़ा था यार जो मर गया, ठीक है। तो अभी जो है इस तरीके से एक बर्ड की डेथ हुई है, वो रीजन था, वो बता दिया क्यों रीजन है, क्योंकि लिफ्टिंग का, और अगर लिफ्टिंग का एक अलग मैनेजमेंट होता है, और जो हम ये सब करते हैं ना मुर्गे वालों से, जो कटर वालों से जो बर्ड उठवाते हैं, उनका भी एक अलग मैनेजमेंट होता है जिसको हमें फॉलो करते हैं। तो हमारे बर्ड का ना बॉडी वेट बैक में जाता है, ना उसके ऊपर स्ट्रेस आता है, ना उसकी वजह से लिफ्टिंग होती है। अगर क्या बोलते हैं कटर से लिफ्टिंग करवाते हैं तो उसका एक अलग है, तो वो कभी किसी और वीडियो में जो है एग्जाम्पल करके आप लोगों को दिखा दूंगा। तो आज का बस यही रहा है, तीन दो सौ चौवालीस बर्ड बचे हुए, और ये बर्ड जो है वो कल सीधा का सीधा अब इन लोग जो है गाड़ी पे उठेंगे, और इन लोगों के लिए कुछ नहीं, अब सीधा गाड़ी पे उठेंगे। आज इन लोगों को इसलिए रोका गया है क्योंकि अभी आप इनके फीडर में देख सकते हो ना, अभी इनके फीडर में फिर भी आधा आधा फीड है। अभी हम लोग चार फीडर इस लाइन में, तीन फीडर उस लाइन में, तो चार तीन सात हो गया। उसके बाद चार फीडर जो है ये बीच में, यानी कि टोटल ग्यारह फीडर लगाए हुए हैं। और ग्यारह फीडर में अभी जो है समझ लो आधा आधा फीड भरा हुआ है। अगर एक फीडर में जो है अगर ऊपर वाला हम एट के जी का माने और नीचे वाला जो है दो के जी का माने तो भी जो है अभी हैवी अमाउंट में अपने पास फीड था, इस वजह से आज आज लिफ्टिंग नहीं हुई। तो आ, लेकिन कल जो है अभी मुझे लगता है कि इन लोग शाम मतलब रात में है ना पूरा अच्छा खासा खा के ख़त्म कर देंगे, और जब ये खा के ख़त्म कर देंगे तो जाहिर सी बात है फिर इनकी लिफ्टिंग ही करेंगे, क्योंकि इसके बाद हम लोग एक दिन और नहीं रोक सकते। अगर इसको रोकना भी रहा ना तो बड़ी मुश्किल से इन लोगों को शाम तक, मतलब कल आज सुबह हो जाएगी, सुबह में लिफ्टिंग है अपनी, तो अगर रोकना भी चाहेंगे तो शाम तक ही रोक सकते हैं। तो उसके बाद जो है फिर से दाना वाना बनाना पड़ेगा, तो वो सब अलग प्रोसेस में पड़ जाएगा और काफ़ी माथा पच्ची वाला काम हो जाएगा। और अगर आगे रेट नहीं आया और रेट घट गया पहले की तरह तो और ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाएगी। तो वो सब ना करते हुए कल जो भी रेट आएगा, अभी रेट आज का खुला नहीं है, आज का जो भी रेट खुलेगा कल सुबह में इसकी लिफ्टिंग हो जाएगी। तो समझ लो ये आज इन लोगों का आखिरी दिन है, यहाँ पे आखिरी दिन है। और इधर की जो साफ़ सफाई है वो सारी कंप्लीट हो चुकी है, और जब ये लोग चले जाएंगे तो इन लोगों की ये वाली जो साफ़ सफाई है इसको भी कंप्लीट करके और इन लोगों का जो भी डिसइनफेक्टेंट करना है, फ्यूमिगेशन करना है, बर्निंग करना है, जो भी करना है वो करके नया बर्ड अपना जल्द से जल्द लाने की कोशिश करेंगे। तो बस यार आज के इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। और जब ये वीडियो से क्या सबका मतलब ये पूरा बैच खत्म हो जाएगा तो इसका क्या एफसीआर आया, कितना प्रॉफिट आया, आ, फिर भी मुझे लग रहा है कि ऊपर वाले के करम से सही सही रेट में बेच ले गया, क्योंकि जिस तरह से बीच में रेट कम हो गया था उस तरह तो बहुत कम हो गया था, लेकिन फिर भी अल्लाह के करम से काफ़ी सही रेट मिल गया लिफ्टिंग का। तो मुझे लगता है कि आराम से टेन थाउजेंड टेन थाउजेंड के करीब करीब में, थोड़ा सा प्लस माइनस हो सकता है टेन थाउजेंड में, तो दस हज़ार का लगभग लगभग प्रॉफिट रहा होगा। और जो आने वाला बैच है इसके बाद हम लोग सीधा पाँच सौ का बैच डालेंगे, क्योंकि इसमें से जो प्रॉफिट होगा वो सीधा सीधा हम अपना बर्ड में जो है इन्वेस्ट करेंगे और उसको सीधा पाँच सौ बर्ड डालेंगे। और अगली बार जो इस बार बैच डालेंगे, अगर उन लोगों का भी मैनेजमेंट इन लोगों की तरह कर दिया और इस इतनी इतनी ही मोर्टेलिटी हुई जितना इन लोगों की मोर्टेलिटी हुई है, आ, तो उसमें हम लोगों को पाँच सौ में और लगभग लगभग दुगना प्रॉफिट हो सकता है। क्योंकि उस समय क्या होगा कि हमारी फीड की जो कॉस्ट है वो लगभग लगभग हमें चौबीस रुपए की पड़ने लगेगी, तेईस रुपये चौबीस रुपये का फीड पड़ने लगेगा। फीड अभी हम लोगों को अट्ठाईस रुपये उनतीस रुपये का फीड पड़ रहा है, और वही सेम फीड हम लोगों को तेईस रुपये चौबीस रुपये में कर पड़ना पड़ेगा, पड़ने लगेगा। क्यों? क्योंकि हम लोगों ने जो अभी जो इन लोगों को फीड खिला रहे हैं ना, उसका जो हम लोगों ने रॉ मटेरियल खरीदा था वो फरवरी में खरीदा था। फरवरी में रेट रॉ मटेरियल के हाई थे, अभी लो हैं। तो अभी जब लो रेट पे रॉ मटेरियल खरीदेंगे तो तेईस से चौबीस रुपये का कॉस्ट पड़ेगा। और लगभग लगभग मार्केट का फीड मार्केट का चल रहा है, समझ लीजिए तीस रुपये फीड का रेट चल रहा है। तो हम लोग एक मुर्गी पे बिना उसको मार्केट में ले गए, अगर एक मुर्गी पे हम लोग जो है तीन किलो भी फीड खिलाते हैं तो अट्ठारह रुपये हम आराम, सॉरी इक्कीस रुपये हम आराम से सेव कर सकते हैं। अगर तेईस रुपये का अपना फीड पड़ा तो इक्कीस रुपये आराम से बिना मार्केट में गैस सेव कर सकते हैं पर बर्ड के हिसाब से। तो इस तरह से आप भी अपना बर्ड से अपने अपने बर्ड पे इन्वेस्ट करके, फीड में इन्वेस्ट करके आप इस तरह से सेव कर सकते हो। और अगर feed training प्रोग्राम से जुड़ना है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में मेरा नंबर दिया और स्क्रीन पे भी मैं शो कर देता हूँ, तो उस ट्रेनिंग प्रोग्राम से जुड़ सकते हो। उसकी फ़ीस जो है फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़ है। तो बस यार आज के इस वीडियो में इतना ही।
मैं हूं हुसैन अली खान, आप देख रहे हैं the bro poultry. Thank you, thank you for watching the bro poultry.